Hello guys, welcome back to my channel tech with Anju. So guys, मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को ये बताऊंगी कि guys Instagram reels upload problem. तो गाइस बहुत सारे लोगों का ये प्रॉब्लम हो रहा है, अगर आप अपने इंस्टाग्राम पर रील अपलोड करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ही हम यहाँ पर जाके रील को अपलोड करने की कोशिश करते हैं तो गाइस यहाँ पर आपका जो रील है वो अपलोड नहीं हो पाते हैं। तो गाइस इसको इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाले हूँ, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है। तो इससे सबसे पहले तो गाइस आपको अपने प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद इंस्टाग्राम सर्च कर लेना है। इंस्टाग्राम सर्च करने के बाद गाइस आपको चेक करना है कि आपका इंस्टाग्राम यहाँ पर अपडेट आया है कि नहीं। अगर अपडेट आया हुआ है तो आप उसको अपडेट कर लीजिए, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि अपडेट आते हैं और आप लोग नहीं करते हैं, तो इसी वजह से भी बहुत सारे आ, ऐसा होता है कि कुछ कुछ वर्क कर नहीं करता है। तो इसीलिए गाइस आपको अपडेट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद गाइस आपके अपने फ़ोन के सेटिंग पे चले आना है। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद गाइस यहाँ पर ऐप्स, आपको ऐप्स पे क्लिक करना है। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप पे क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ से इंस्टाग्राम निकाल लेना है। इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं क्लियर डाटा का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस आपके अपने फ़ोन को क्लियर कैसे इसको इंस्टाग्राम को क्लियर कैसे कर देना है। क्लियर कैसे करने के बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं, बैक करने के बाद आपको यहाँ पर ऐप परमिशन का ऑप्शन दिखाई दिया होगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कैमरा, कॉन्टैक्ट, फाइल, मीडिया जो कुछ भी है यहाँ पर आपको यहाँ पर एक एक बार क्लिक करना है। सबसे पहले कैमरा में आपको चेक करना है कि आपका कैमरा अलाउ है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं गाइस, आप अगर आपका कैमरा डोंट अलाउ में है या आस्क एवरी टाइम में है तो आपको ऐसे बिल्कुल नहीं रखना है, आपको रखना है allow only while using the apps. तो आप नेक्स्ट में कॉन्टैक्ट में देख सकते हैं, इसमें भी अलाउ कर देना है। तो गाइस यहाँ पर फाइल एंड मीडिया में भी देख सकते हो अलाउ करना है, ठीक है। जितने भी यहाँ पर है सब कुछ में आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद गाइस आपको अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर देना है, ठीक है। मिनिमाइज करके स्विच ऑफ करके ऑन कर देना। उसके बाद गाइस आपको अपने इंस्टाग्राम में रील अपलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, आप बड़े ही आसानी से आपके रील अपलोड हो जाएगा गाइस। इसके बाद आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा, आप ट्राई कर लेना। तो गाइस इतना ही है वीडियो। तो आशा करती हूँ गाइस वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye guys, thanks for watching.